Hello everyone, welcome back to my channel. मैं Dr Ranjana Gupta आज B.Sc सेकेंड Year की सीरीज़ में जो कंटिन्यू कर रही हूँ that is classification of Mollusca part 3, जिसमें हम स्टडी करेंगे different orders of phylum Mollusca. Let's begin today's topic classification of phylum Mollusca part 3, क्योंकि पार्ट 2 तक हम पढ़ चुके हैं और जिसमें हम टू सब क्लास तक का जो है क्लासिफिकेशन हम डिटेल में पढ़ चुके हैं। अब मैं उन सब क्लासेस के जो ऑर्डर्स हैं जो मेनली MSc का पार्ट रहेगा उनके बारे में डिटेल में आपको बता रही हूँ। तो हमने क्लास गैस्ट्रोपोडा के बारे में पढ़ा था। गैस्ट्रोपोडा की जो थी तीन सब क्लासेस थी, प्रोसोब्रैंकिया, ऑफिस्थोब्रैंकिया एंड पल्मोनेटा, जिसमें जो ऑर्डर्स की बात करें तो केवल प्रोसोब्रैंकिया और ऑफिस्थोब्रैंकिया के थे, पल्मोनेटा के जो है ऑर्डर्स नहीं थे। तो अभी हम प्रोसोब्रैंकिया और ऑफिस्थोब्रैंकिया के ऑर्डर्स के बारे में यहाँ पर कंटिन्यू करेंगे। तो सबसे पहले प्रोसोब्रैंकिया और प्रोसोब्रैंकिया के जो ऑर्डर्स हमने पढ़े थे वो थ्री ऑर्डर्स थे, that is आर्कियोगैस्ट्रोपोडा जिसे हम एस्पिडोब्रैंकिया भी कहते हैं, मीजोगैस्ट्रोपोडा जिसे हम पेक्टिनीब्रैंकिया भी कहते हैं और नियोगैस्ट्रोपोडा जिसे हम स्टीनोग्लोसा भी कहते हैं। तो इस तरह से ये तीन ऑर्डर्स हैं। अब हम इनके करेक्टर्स के बारे में डिस्कस करते हैं। करेक्टर्स के बारे में बात करें तो टीनिडिया, टीनिडिया जिन्हें हम गिल्स भी कहते हैं, तो यहाँ पर जो गिल्स मोनो और बाईपेक्टिनेट दोनों तरह के हो सकते हैं, जिसके बारे में मैं पहले बता चुकी हूँ कि मोनोपेक्टिनेट हम किस कंडीशन में कहते हैं और बाईपेक्टिनेट किस कंडीशन में। मीन्स यदि ये एक्सिस है, एक्सिस के दोनों तरफ जो गिल्स लगे हुए हैं तो बाईपेक्टिनेट, और एक साइड यदि लगे हैं तो हम उन्हें मोनोपेक्टिनेट कहते हैं। तो यहाँ पर दोनों तरह की कंडीशंस हो सकती हैं और जो गिल का नंबर है 1 और 2 होता है। इसी तरह बात करें पेक्टिनीब्रैंकिया की तो टिनिडिया जो है वहाँ पर मोनोपेक्टिनेट टाइप के हैं और वहाँ पर जो उनका नंबर केवल 1 है, एक ही जो है टिनिडिया वहाँ प्रेजेंट होता है, जबकि उसके अंदर जो नियोगैस्ट्रोपोडा है उसके अंदर कुछ भी स्पेसिफिक नहीं मेंशन किया गया है। इसी तरह किडनी की बात करें तो आर्कियोगैस्ट्रोपोडा के अंदर किडनी 2 है, जबकि मीजोगैस्ट्रोपोडा के अंदर एक ही किडनी है। और इसी तरह जो, अ, नियोगैस्ट्रोपोडा के अंदर कुछ भी स्पेसिफिक इस तरह मेंशन नहीं किया गया है। हार्ट की बात भी हम करते हैं तो एस्पिडोब्रैंकिया या आर्कियोगैस्ट्रोपोडा के अंदर जो है हार्ट के अंदर 2 ऑरिकल्स हैं, जबकि पेक्टिनेब्रैंकिया के अंदर हार्ट के अंदर केवल एक ही, अ, ऑरिकल होता है। और इसके बारे में भी जो है नियोगैस्ट्रोपोडा के अंदर स्पेसिफिकली कुछ भी मेंशन नहीं है। इसी तरह शेल जो है वो यूजुअली यहाँ पर कॉइल्ड होती है, यहाँ भी जनरली कॉइल्ड होती है और यहाँ पर भी कॉइल्ड हो सकती है और नहीं भी हो सकती।
फर्टिलाइजेशन की बात करें तो यहाँ पर एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन देखा जाता है, मीन्स बाह्य निषेचन होता है, और जो गैमीट्स हैं वो जो राइट किडनी है उसके थ्रू बाहर रिलीज किए जाते हैं। जबकि जो फर्टिलाइजेशन हम पेक्टिनीब्रैंकिया के अंदर देखें तो वो वहाँ पर इंटरनल है, और जो यहाँ पर यूजुअली लार्वल स्टेज भी प्रेजेंट होती है, फ्री स्विमिंग लार्वल स्टेज होती है जिसके अंदर वेलिगर लार्वा होता है। जबकि यहाँ पर लार्वल स्टेज की बात करें तो वो सप्रेस्ड होती है। नर्वस सिस्टम, यहाँ पर nervous system without pedal cord है दोनों के ही अंदर, पेक्टिनीब्रैंकिया के अंदर और एस्पिडोब्रैंकिया के अंदर। जबकि वहाँ पर या हम कहें स्टीनोग्लोसा के अंदर जो nervous system with pedal cord होता है। इसी तरह जो कुछ स्पेसिफिक करेक्टर यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं जो कि पेक्टिनीब्रैंकिया के करेक्टरिस्टिक हैं, siphon, operculum, osphradium and penis, ये सब के अंदर डेवलप्ड होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। यहाँ पर जो स्पेसिफिक चीज़ देखी जाती है, जो यहाँ पर जो, अ, शेल है विथ शॉर्ट और वेरी लॉन्ग साइफनल कैनाल, ये जो है इसकी साइफनल कैनाल होती है वो शॉर्ट भी हो सकती है और लॉन्ग भी हो सकती है। और यहाँ पर जो ऑस्फेरेडियम है वो भी काफ़ी लार्ज होता है, जो कि एक सेंस ऑर्गन है, जो जनरल करेक्टर्स के मैंने जब बताए थे उसमें मैंने डिस्कस किया था। तो अब एग्जाम्पल की बात करें तो पेटेला है, पेटेला की डोर्सल व्यू यदि हम देखें तो वो हमें इस तरह का दिखाई देता है, जबकि यहाँ पर जो एग्जाम्पल है वो पाइला है, पाइला हमें इस तरह का दिखाई देता है। और यहाँ पर जो एग्जाम्पल है that is, ये मैंने ये जो डायग्राम बना है that is example Murex. तो म्यूरेक्स जो है वो हमें इस तरह का दिखाई दे रहा है पूरा, जैसे ये साइफन्स जो है निकले रहते, यहाँ पर जो देखें हमें एक बिल्कुल थॉर्न लाइक स्ट्रक्चर दिखाई देते हैं, पूरा कांटेनुमा संरचना यहाँ पर निकली हुई उसमें दिखाई देती है।
तो अब हम बात करते हैं ओपिस्थोब्रैंकिया के जो ऑर्डर्स हैं उनके बारे में। तो फर्स्ट ऑर्डर है सिफेलेस्पीडिया। सिफेलेस्पीडिया के करेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो मॉडरेटली डेवलप्ड शेल, शेल जो है यहाँ मॉडरेटली डेवलप्ड होती है। उसके बाद head with tentacular shield, head के ऊपर जो है टेंटाकल्स प्रेजेंट होते हैं और उसके ऊपर भी शील्ड प्रेजेंट होती है, मीन्स एक कवरिंग प्रेजेंट होती है। और प्रोमिनेंट लेटरल पैरापोडियल लोब्स, जो पैरापोडियल लोब्स हैं यहाँ पर जो कैसे होते हैं, प्रोमिनेंट होते हैं, मतलब, अ, जो है बहुत ज़्यादा डेवलप्ड होते हैं और लोब, लोब्यूलर फॉर्म में होते हैं। अब इसका जो एग्जाम्पल है वुल्ला, और वुल्ला का स्ट्रक्चर देखें तो हमें वो शेल जो इस तरह की दिखाई देती है और यहाँ कोई ओपरकुलम वगैरह नहीं होता है। नेक्स्ट है एनास्पीडिया। एनास्पीडिया में जो देखें सेल जो है जनरली जो है वो रिड्यूस्ड होती है या फिर इंटरनल होती है। हेड विद और Head with one pair of rhinophores, यहाँ पर जो हेड पर एक पेयर राइनोफोर्स होते हैं। मैंने एग्जांपल यहाँ पर एप्लाइसिया का दिया है, वो मैंने यहाँ पर ड्रॉ नहीं किया है, क्योंकि जब मैंने ऑफिस्थोब्रैंकिया का एग्जांपल आपको दिया था सब क्लास के अंदर, तो वहाँ पर मैंने आपको बताया था एप्लाइसिया का डायग्राम, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। तो वहाँ पर जो आपको ईयर लाइक स्ट्रक्चर्स दिख रहे हैं हेड पे, ऊपर तो टेंटाकल्स हैं और साइड में एक जगह और है, तो वो they are, they are rhinophores. Rhinophores, तो यहाँ पर जो राइनोफोर्स हैं वो यहाँ पर राइनोफोर्स जो हैं वो एप्लाइसिया के अंदर प्रेजेंट होते हैं। इसके बाद बात करते हैं वेल डेवलप्ड पैरापोडियल लोब्स, और यहाँ पर जो पैरापोडियल लोब्स होते हैं वो हाईली डेवलप्ड होते हैं, वेल डेवलप्ड होते हैं। नेक्स्ट हमारा जो ऑर्डर है वो है टेरोपोडा। टेरोपोडा के अंदर सेल प्रेजेंट भी हो सकती है और एब्सेंट भी हो सकती है। उसके बाद पैरापोडियल फिन्स फॉर स्विमिंग, यहाँ पर पैरापोडियल फिन्स डेवलप हो जाते हैं स्विमिंग के लिए। उसके बाद विद और without mantle cavity, mantle cavity भी जो मे बी प्रेजेंट और absent. Rhinophores present on head, ये जैसे यहाँ पर ये दिख रहे हैं ये राइनोफोर्स हैं, इसी तरह एप्लाइसिया के अंदर भी होते हैं। तो राइनोफोर्स यहाँ भी प्रेजेंट होते हैं और इसका एग्जाम्पल है क्लियोन, जो कि लगभग इस तरह का दिखाई देता है, कुछ कुछ मिलता जुलता होता है एप्लाइसिया से। नेक्स्ट बात करते हैं सेकोग्लोसा की। तो सेकोग्लोसा के अंदर भी जो शेल में भी प्रेजेंट और एब्सेंट। सक्टोरियल फेरिंग्स, यहाँ जो फेरिंजियल रीजन है वो सक्टोरियल टाइप का होता है। मीन्स जो, यदि हम इसका मतलब हम कह सकते हैं they are parasitic in nature, क्योंकि सक्टोरिया, सक्टोरियल नेचर जो है वो तभी होता है कि जब जो फूड को सक करना हो, और सक करने के लिए किसी होस्ट पर जाकर अटैच होना ही पड़ेगा। तो यहाँ पर जो फेरिंग्स है वो ग्रीवा है वो सक्टोरियल टाइप की है। और एक खास चीज़ जो है यहाँ पर जो स्पर्म डक्ट होती है वो क्लोज होती है। एग्जाम्पल इसका इलाइसिया दिया है, और इलाइसिया हम देखें इस तरह दिखाई देता है, लीफ लाइक सा दिखाई देता है, ऊपर इस तरह से टेंटाकल्स होते हैं और यहाँ पर ये फेरिंजियल रीजन होता है इसका। नेक्स्ट ऑर्डर की बात करें that is एकोलिडिकेशिया। एकोलिडिकेशिया की बात करें तो यहाँ पर सेल या तो बहुत कम डेवलप्ड होती है या फिर एब्सेंट होती है। गिल्स भी यहाँ पर एब्सेंट होते हैं। Visceral mass separated from foot and covered with spicules, यहाँ पर विसरल मास जो है वो फुट से बिल्कुल ही सेपरेट होता है और कवर्ड विद स्पीक्यूल्स, एक जो हम कहें कांटे समान संरचना, थॉर्न लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं स्पीक्यूल्स, उनसे वो पूरा जो है वो कवर रहता है। उसके बाद फाउंड इन कोर्स एंड, और ये जो है यहाँ पर यहाँ से आपको समझ में आ गए हैं शेल एब्सेंट है, मीन्स जो यहाँ पर रेस्पिरेशन है वो लंग्स के द्वारा होगा, यानी यहाँ पर लंग्स का डेवलपमेंट देखने को मिलेगा। और जो कि यहाँ पर हम देखें ये they are terrestrial in habit, मतलब कहाँ पाए जाते हैं कोर्स एंड, मतलब जो दानेदार या रेत होती है, मोटी रेत, उसमें ये पाए जाते हैं। एग्जाम्पल है एक्विलिडियम।
तो एक्यूलेडियम के जो डायग्राम मैंने यहाँ बनाया है, इस तरह का कुछ कुछ जो एक्यूलेडियम वो दिखाई देता है। अब बात करते हैं next order that is Notaspidea. Notaspidea shell यहाँ भी एक्सटर्नल या तो होती है या रिड्यूस्ड होती है या फिर इंटरनल होती है। Mantle without mantle cavity, mantle तो है लेकिन मेंटल कैविटी नहीं है। उसके बाद osphradium on the right side, यहाँ पर जो osphradium that is, uh, organ of, uh, या हम कहें एक सेंस ऑर्गन है जो कि, uh, टेस्ट के लिए रेस्पॉन्सिबल है या जो, uh, वाटर की क्वालिटी के लिए रेस्पॉन्सिबल है, वो यहाँ पर राइट साइड में प्रेजेंट होता है। तो एग्जाम्पल है इसका प्लूरोब्रैंकस। और प्लूरोब्रैंकस हमें इससे देखें जैसे कि कोई शेल, अ, लाइक, अ, शेल यदि जैसे है या वो एक्सटर्नली इस तरह का कि जैसे उसके ऊपर छाले पड़ गए हों, मोटे-मोटे छाले, तो ये स्ट्रक्चर इस तरह से उभरा हुआ है और पूरा थोड़ा सा कांटे नुमा, मतलब जो, अ, मार्जिन्स हैं वो भी थोड़े कांटे जैसी दिखाई देती हैं। तो इस तरह से ये आपके मैंने अभी सिक्स ऑर्डर।
नेक्स्ट ऑर्डर जो ऑफिस्थोब्रैंकिया का नेक्स्ट ऑर्डर है that is Nudibranchia. Nudibranchia के अंदर हम देखें तो shell, gill, mantle cavity and osphradium, ये चारों ही चीज़ जो है वो एब्सेंट होती हैं। और various dorsal outgrowths, example Doris. अब इसमें बहुत सारी आउटग्रोथ्स दिखाई देती हैं, जैसे ये है डोरिस, मैंने एग्जांपल यहाँ डोरिस का दिया है, तो डोरिस को हम देखें तो इस तरह का दिखाई देता है। ये इस, जो इस पे ऊपर दिखाई दे रही है ये सारी इसकी आउटग्रोथ्स हैं। उसके बाद बात करते हैं next order pyramidal fascia. Pyramidal fascia को देखें तो उसके अंदर हम देखें जो उसकी जो शेल होती है वो टिपिकली स्पाइरली कॉइल्ड होती है, आप देख सकते हैं वो इस तरह का दिखाई देता है। और ओपरकुलम यहाँ प्रेजेंट होता है। गिल एंड रेडुला, गिल्स और रेडुला दोनों ही चीज़ें जो हैं वो इसके अंदर एब्सेंट। प्रोबोसिस जो है इसका काफ़ी लॉन्ग होता है, ये इस तरह का लॉन्ग काफ़ी होता है, तो इस ये इसका ओपरकुलम वाला पार्ट है। और जो क्योंकि, उम, हेड रीजन है या माउथ है वो इसके पीछे की तरफ होता है, तो जो इसका माउथ जब बाहर आता है तो उसका जो प्रोबोसिस है वो काफ़ी बड़ा होता है। सेमी पैरासिटिक मतलब अर्ध परजीवी होते हैं, मतलब ये यानी, अ, फ्री भी रह सकते हैं, मतलब इंडिपेंडेंटली भी रह सकते हैं और पैरासिटिक फॉर्म में भी रह सकते हैं, इसलिए इनको सेमी पैरासिटिक कहा गया है। एग्जाम्पल है पायरामिडेला, तो पायरामिडेला का डायग्राम मैंने यहाँ पर बनाया हुआ है। नेक्स्ट ऑर्डर की बात करें तो फिलिनोग्लोसेसिया। फिलिनोग्लोसेसिया के अंदर भी देखें ये बहुत स्मॉल साइज के होते हैं और शेल जो है वो एब्सेंट होती है यहाँ पर। Gill and head appendages, gill और हेड अपेंडेजेस जो है, जो टेंटाकल्स वगैरह जो होते हैं वो यहाँ पर एब्सेंट होते हैं।
मीन्स जहाँ भी गिल्स एब्सेंट है तो आप समझ सकते हैं वहाँ पर जो रेस्पिरेशन है बाय the lungs होता है। Visceral mass separate from foot, इसके अंदर जो विसरल मास होता है वो फुट से सेपरेट रहता है। एग्जाम्पल है फिलिनोग्लोसा, और फिलिनोग्लोसा को देखें तो वो हमें इस तरह का दिखाई देता है। शेल है नहीं तो बहुत ही सॉफ्ट, बिल्कुल सॉफ्ट बॉडी होती है इसकी। इसके बाद रोडोपेसिया की बात करें तो रोडोपेसिया के अंदर वर्मीफॉर्म स्नेल्स होते हैं, मतलब जो स्नेल्स हैं वो वर्मीफॉर्म शेप के होते हैं। एक्सटर्नल अपेंडेजेस यहाँ भी यहाँ पर एब्सेंट होती हैं, कोई भी एक्सटर्नल अपेंडेजेस नहीं होती हैं। एनस लेकिन यहाँ राइट साइड, बॉडी की राइट साइड में होता है। एग्जाम्पल इसका रोडोपा, और रोडोपा को देखें तो वो इस तरह का दिखाई दे रहा है। यहाँ आप देख सकते हैं कोई भी अपेंडेजेस नहीं दिखाई दे रही है, तो इस तरह का ये हमें दिखाई देता है। नेक्स्ट है ऑन्किडिएसिया। ऑन्किडेसिया की जो बॉडी है वो slug like with pulmonary sac, pulmonary sac present होता है यहाँ पर, सेल एब्सेंट है। एग्जाम्पल है ऑन्कीडियम, और वो हमें इस तरह का दिखाई देता है। मैंने यहाँ पर मोस्टली जो आप देख रहे होंगे जो ऑर्डर्स हैं उनसे मिलते जुलते एग्जाम्पल्स दिए हैं, जिससे आपको लर्न करना इजी हो जाए। तो इसके अंदर ये अपेंडेज इस तरह से निकली हुई दिखाई देती है और पूरी बॉडी इस तरह की दिखाई देती है ओवल शेप में कुछ कुछ। उसके बाद लास्ट ऑर्डर है पैरासिटा। पैरासिटा नाम से ही पता है कि पैरासाइट होते हैं। They are endo parasite in holothurians. ये होलोथेरियंस के अंदर एंडो पैरासाइट के मतलब अंतः परजीवी के रूप में दिखाई देते हैं। शेल्ड एम्ब्रियो, इनके जो एम्ब्रियो होते हैं वो शेल्ड, उन पर शेल प्रेजेंट होती है। एग्जाम्पल है थायोनिकोला, और थायोनिकोला जो है वो हमें इस तरह का दिखाई देता है। तो ये आपका जो ऑर्डर्स थे ऑफिस्थोब्रैंकिया के।